नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। City Web में आपका स्वागत है। मैं शिवानी शर्मा लेकर आई हूं आपके लिए सहारनपुर की कुछ खास खबरें हेडलाइंस के साथ। कोरोना वायरस की जानकारी के लिए पुलिस ने जारी किया हेल्पलाइन नंबर। सौहार्दपूर्ण माहौल में अदा की गई जुमे की नमाज, तैनात रहा पुलिस फोर्स। सोशल मीडिया पर भड़काऊ भाषण पहुंचा सकता है जेल, एसएसपी ने दी चेतावनी। भाजपा के प्रबुद्ध सम्मेलन में बजट को बताया सर्वसमावेशी। कार्यशाला में बताए गए छात्रों के विकास में संस्कृत के महत्व। जिला प्रशासन व जिला प्रोबेशन अधिकारी की ओर से एनपीएस से निकाली गई बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ रैली। यूनिवर्सिटी की मांग को लेकर ग्रामीणों का दूसरे दिन भी धरना जारी। रोज रोज के तानों से तंग आकर पुत्रवधू ने कर दी सास की हत्या। हेडलाइंस के बाद आइए नजर डालते हैं सहारनपुर के कुछ खास समाचारों पर विस्तार से। दुनिया के कई देशों में फैल रहे कोरोना वायरस को लेकर पुलिस प्रशासन चौकन्ना हो गया है। कोरोना को लेकर एसएसपी दिनेश कुमार पी की ओर से एक एडवाइजरी जारी की गई है। एडवाइजरी में कोरोना वायरस से सामान्य रोकथाम एवं बचाव के उपाय बताए गए हैं। इस रोग की जानकारी के लिए लोगों से हेल्पलाइन नंबर 18001805 145 पर संपर्क करने की सलाह दी गई है। कोरोना से बचाव के बारे में एसएसपी दिनेश कुमार पी ने कहा कि
देखिए, सबसे पहले तो होली रंगों का त्यौहार तो है, बिल्कुल है, और अच्छे जो खुशी के त्यौहार है। बट ये जो CAA NRC के अलावा जो कोरोना वायरस को लेके हमें सावधान रहना ज़रूरी है। बट इसका मतलब ये नहीं है हम पैनिक हो जाएं। खासकर जो जहाँ तक कोरोना वायरस का है, इसमें तमाम एडवाइजरी सोशल मीडिया पे गवर्नमेंट एजेंसीज ने जारी किया है और न्यूज़ चैनल्स में भी उसके बारे में विस्तार से बताया गया है। उसमें एक जनरल जो एडवाइजरी ये है कि आप भीड़ वाले स्थान से बचें। जब तक बहुत ही आवश्यकता ना हो तब तक आपको जो पब्लिक गैदरिंग जहाँ बहुत ज़्यादा से ज़्यादा है तो वहाँ से बचने की आवश्यकता है। मास्क पहनने की जो सलाह दी गई है, इसके अतिरिक्त लगातार हाथ साफ करने का, अल्कोहल बेस्ड जो है डिसइंफेक्टेंट से अपने हाथ धोने का जो एडवाइजरी भी जारी है।
दिल्ली हिंसा के चलते जुमे की नमाज को लेकर शुक्रवार को जनपद का पुलिस प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट रहा। एसएसपी दिनेश कुमार पी के निर्देशन में चप्पे चप्पे पर भारी पुलिस फोर्स तैनात रही। संवेदनशील इलाकों में पुलिस द्वारा फ्लैग मार्च किया गया। नगर में शांतिपूर्ण माहौल में जुमे की नमाज अदा की गई। सुरक्षा व्यवस्था को लेकर एसपी सिटी विनीत भटनागर ने बताया कि
देखिए, तैयारियां तो हमेशा जुमे पे होती हैं। हमने पहले भी इस बात की जानकारी दी है कि नमाजियों को दिक्कत ना हो। पुराने शहर में काफ़ी संख्या में नमाजी आते हैं और आम जनता को भी दिक्कत ना हो क्योंकि वर्किंग डे होता है। उसके मद्देनज़र सब कुछ फैसिलिटेट करने के लिए फोर्स को कंसोलिडेट किया जाता है और मिक्स पॉपुलेशन के एरियाज़ में या जहाँ पे ज़्यादा भीड़ रहेगी उन एरियाज़ में हम कंसंट्रेट करते हैं। हमारे पास जो भी अवेलेबल फोर्स है उसको लेकर के जनता के मन में पुलिस के प्रति और प्रशासन के प्रति एक विश्वास का भाव बना रहे, इसलिए कार्रवाई की जाती है। उसी के तहत आज भी ये कार्रवाई की जा रही है।
एसएसपी दिनेश कुमार पी ने लोगों से होली के त्योहार को सौहार्दपूर्ण माहौल में मनाने की अपील की है। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर भड़काऊ पोस्ट न डालें, धर्म, जाति, अन्य मजहब पर टिप्पणी से बचे। माहौल बिगाड़ने वालों पर पुलिस की पैनी नजर है। दोषी पाए जाने वालों पर एफआईआर दर्ज कर जेल की कार्यवाही की जाएगी।
होली पर CAA NRC के अलावा तमाम अन्य जो धर्म, जाति और अन्य मज़हब को लेके जो बेफालतू टिप्पणियां हैं, उकसाव बयान है, इससे बचें और इसको शेयर करने से, किसी रूमर को शेयर करने से, खुद बयान देने से बचें। अगर किसी भी सोशल मीडिया पोस्ट के वजह से आम जनमानस में जो ये भावनाएं, जो भड़काऊ भाषण वगैरह देने के जो पता चलेगा तो उनके खिलाफ FIR लिखा जाएगा, उनको अरेस्ट भी किए जाएंगे। इससे पूर्व में लगभग जो नवंबर से अब तक लगभग 12 लोग गिरफ्तार हो भी चुके हैं इन मामलों में। इनके खिलाफ मुकदमा लेके चार्जशीट भी लगा दिया गया है। तो सभी क्षेत्रवासियों से यही निवेदन है कि खुद अच्छे से मनाएं, त्यौहार मनाएं और दूसरे को मनाने दें।
भारतीय जनता पार्टी के दिल्ली मार्ग स्थित कार्यालय पर प्रबुद्ध सम्मेलन का आयोजन किया गया। सम्मेलन में कृषि अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष विकास गुप्ता ने कहा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार ने सर्वसमावेशी बजट प्रस्तुत किया है। गन्ना किसानों की आय बढ़ाने के लिए गन्ने का मूल्य 325 रुपये प्रति क्विंटल करने का प्रस्ताव दिया है। पहली बार राष्ट्रीय कृषि बाजार का प्रस्ताव दिया गया है। बजट में प्रत्येक वर्ग का ध्यान भी रखा गया है। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार में उत्तर प्रदेश एक सशक्त प्रदेश बनने की ओर कदम बढ़ा चुका है। सम्मेलन में पूर्व विधायक राजीव गुम्बर, भाजपा महानगर अध्यक्ष राजीव गुम्बर, भाजपा नेता तेज कुमार क्वात्रा, महामंत्री किशोर शर्मा, शीतल विश्नोई आदि भाजपा कार्यकर्ता मौजूद रहे। जेवी जैन महाविद्यालय में संस्कृत विभाग एवं IQAC की ओर से संस्कृत साहित्य द्वारा छात्रों में कौशल का विकास विषय पर कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला में professor doctor Ram Vinay Singh, doctor Puran Chand, doctor Vinod Kumar, doctor Praveen Kumar, doctor Vandana Ruhela ने संस्कृत छात्रों के विकास में संस्कृत के महत्व पर प्रकाश डाला। कार्यशाला का संयोजन डॉक्टर चित्रा जैन ने किया। इस मौके पर doctor Shashi Nautiyal, doctor Reshma Devi, doctor Parvinder Kumar, doctor Sandeep Gupta, doctor Manu Gupta आदि मौजूद रहे।
इस कार्यशाला में भवताम सर्वेषां हार्दम स्वागतम। पत्रकार बंधुओं का भी हार्दिक स्वागत है।
रैली के माध्यम से नागरिकों को बेटी बचाने व पढ़ाने के लिए जागरूक किया गया। रैली का उद्घाटन मुख्य अतिथि एसपी सिटी विनीत भटनागर, जिला प्रोबेशन अधिकारी Pushpendra Singh, progressive school society के संयोजक सुरेंद्र चौहान ने संयुक्त रूप से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस अवसर पर एसपी सिटी विनीत भटनागर ने कहा कि किसी भी देश व समाज के विकास की कल्पना महिला शक्ति के योगदान के बिना अधूरी है। जंतर रोड स्थित ग्राम पुवारका में यूनिवर्सिटी की मांग को लेकर ग्रामीणों का धरना शुक्रवार को दूसरे दिन भी जारी रहा। धरना दे रहे ग्रामीणों का कहना था कि यूनिवर्सिटी के लिए किसानों ने अपनी 50 बीघा जमीन जिला प्रशासन को मुफ्त में दे दी थी। ग्रामीणों ने प्रशासन पर यूनिवर्सिटी के निर्माण की अनदेखी का आरोप लगाया है। कहा कि जब तक निर्माण कार्य शुरू नहीं हो जाता वह धरने पर बैठे रहेंगे।
विश्वविद्यालय हेतु बैठे हुए हैं धरने पे। प्रक्रिया बहुत आगे तक चली गई थी, सहमति पत्र किसानों के ले लिए थे और यहाँ हम 70 बीघे इन्हें भूमि भी निःशुल्क दे रहे और किसान जो मुआवजा मांग रहे थे उससे भी 50,000 रुपये कम दे दिया था। सारी प्रक्रिया के तहत काम हो रहा था। हमें लारा लगाया जा रहा था कि फरवरी के अंत तक आपके बैनामे हो जाएंगे। अचानक हमें खबर मिली अखबार के माध्यम से कि यूनिवर्सिटी जो है सुल्तानपुर जा रही, जहाँ का रास्ता भी बिल्कुल सही नहीं है।
सबसे बड़ी बात तो यह है कि इतना प्रयास करने के बाद ही पूरे क्षेत्र में विश्वविद्यालय के बारे में जो खुशी थी वह आज खुशी हमें नज़र नहीं आई। इस मजबूरी में हम यहाँ बैठे कि विश्वविद्यालय जो है पुवारके के लिए ज़मीन भी तय होगी, सारी यहाँ सुविधाएं हैं। सुविधाएं होने के बाद भी ये अस्पताल यहाँ है, चौकी यहाँ पुलिस चौकी की व्यवस्था है। हमारे यहाँ से यहाँ 7,000 के करीब बच्चे एजुकेशन ले रहे, जिसमें 3,000 लड़कियाँ हैं। लड़कियों की प्राथमिकता को सोचते हुए हम सभी ग्रामवासियों ने यह चाहा कि यहाँ विश्वविद्यालय हो और हमने सब बलिदान करके अपनी ज़मीन को भी कम मुआवजे पर देने के लिए किसान सहमत हुए।
देवबंद थाना क्षेत्र के ग्राम साखन खुर्द में 2.5 माह पहले हुई सविता की हत्या में सनसनीखेज खुलासा हुआ है। पुलिस की पूछताछ में हत्यारोपी पूजा ने बताया कि उसकी सास सविता आए दिन उसे ताने मारती थी। छोटी छोटी बातों पर गांव में औरतों में उसकी बुराई किया करती थी, जिस कारण गुस्से में आकर उसने अपनी सास सविता के सिर में सरिया मारकर वह गला दबाकर हत्या कर दी। सरिये को उसने नदी में फेंक दिया था। एसएसपी दिनेश कुमार पी ने हत्या के खुलासे के लिए पुलिस टीम को 25,000 रुपए के इनाम की घोषणा की है।
थाना देवबंद क्षेत्र के गांव साकन खुर्द में एक बुजुर्ग महिला की हत्या कर दी गई है, जिसमें 1/12/2019 को थाना देवबंद में 302 IPC की FIR दर्ज किया गया था। उसी क्रम में जो SHO Deoband और उनके पूरा टीम ने काफ़ी मेहनत करके उस घटना को अनावरण किया है। लगभग 2.5 महीने बाद वो घटना सही तरह से खुलासा हो पाया है।
घटना की जो वादी है विनीत उर्फ बिट्टू पुत्र स्वर्गीय सुखवीर सिंह निवासी साकन खुर्द, उनके पत्नी है पूजा पत्नी विनीत, इन्होंने हत्या करने को कबूल किया है और पूछताछ के दौरान ये बताया उनके सास को इन्होंने खुद ही गला दबा के और सर पे सरिया मार के हत्या किया है। वजह घरेलू समस्या को बताया जा रहा है और इन्होंने कन्फेस किया है। लगातार हम लोग पूछताछ कर रहे हैं। बाकी न्यायिक हिरासत में अभियुक्त को भेज दिया गया है और इसमें और इन्वॉल्व है या नहीं, इस संबंध में लगातार पूछताछ भी जारी है। ये जो मृतक की जो सगे बहू ने हत्या कराया है किया है, तो इसको लेके जो काफ़ी मेहनत करके पुलिस ने इसको वर्कआउट किया है। अज्ञात घटना का अज्ञात व्यक्तियों के द्वारा कारित किया घटना ऐसे FIR दर्ज था, तो इस टीम को मेरे तरफ से 25,000 का इनाम दिया जा रहा है।
City web news channel को सब्सक्राइब कर घंटी का बटन जरूर दबाएं ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचे और हमारी हर वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें।